मैं मानने उप मुख्य मंत्री जी से स्वास्त मंत्री जो है हमारे पार्टी की नेता आधरेने स्री तेजशी पुर्शाद यादव जी को मैं लेटर लिखके इस पूरे चीज को उनके सामने रखूंगा कि इसकी जाच हो और मैं तो अभी कुछ सुना कि अभी पुछ कमिटी व हो गया वही उस पर कब जाये हुए है मेरे हाथ में लेटर है जिखा सकते हैं वही जिसका नाम आपने जीक्री किया पूजा तिरपाथी जीखा यह लेटर आया हुए है वो भी फर्जी है जो आप मता रहे हैं और उसमें सारे लोग फर्जी हैं मैक्सिमम लोग फर्जी हैं उस कॉलेज में मैक्सिमम लोग फरजी हैं, उसका भी हम मान करेंगे कि बढ़िया ढंक से जाच हो, मैं सरकार के तरफ अपनी बात को अपने लेटर पैड लगा करके मैं बिभाग को लिखूंगा कि ये जो 29 मामला है, जो 29 बच्चों का अड्मिशन हुआ है, बैगार नीट दि किया गया है, तो मैं चाहूंगा कि जल्द से जल्द, जो भी इस पूरे प्रकॉर्ण में सने लिपत हैं, वो जील के शलाखों के पीछे जा रहे हैं, बैयानंद राइलवेदिक मेडिकल कॉलेज सीवान में बरस्ट चार की खबरें आती रहती हैं, और 2019-20 सत्र में जो बिना नीट के 29 छात्रों का एड्मीशन हुआ है, इसी पर बाचीत के लिए हमारे साथ राज़त के जिला अध्यक्ष बिपिन कुश्वा हैं, जी बताइए सर, क्या कहेंगे इस पूरे मसले पर? बिल्कुल जिस प्रकार से आपने बोला हूँ, मैं भी प्रिंट मीडिया और इलेक्टोनिक मीडिया के माध्यम से पुर्व से ही देखते आ रहा हूँ, और ये बिल्कुल साक्ष भी इसका जाच भी हुआ है, राज जिपाल महोदे ने टीम भी गठीत किया था, और इसकी ज कि जो नीट पास करेंगे, उनहीं का एड्मिशन होगा, और बगार नीट का एक्जाम दिये हुए, 29 छात्रों का एड्मिशन हुआ है, और इसका जाच में भी रिपोट आया है, तो जाच में रिपोट आया है, और अभी तक इसमें मैं देख रहा हूँ कि करवाई नहीं हो पाया है, तो मैं अब मेरी सरकार भी है मौजुदा समय में, मैं रिपोर्ट मेरे हाथ में भी है, आप देख सकते हैं, कि मैं आपको दिखा दो, कि इसमें अल्रेडी पहले जो नीउस पेपरों में जो छपते रहा है, वो मेरे हाथ में है, जो रिपोर्ट निकल करके आई है, सिवायन अर्वेदी कॉलेज में बीना नीट नवांकन पर करवाई का इंतजार, इसना इसे आया है, जो राजयपाल महोदे ने टीम गठित किया था, उसका भी मेरे पास रिपोर्ट है, यह देख सकते हैं आप, और इसमें कुछ हाइलाइट हमने किया हुआ है, कि क्या क्या चीज था, देखिए, लास्ट वाले पेज पे, यह पूरा लिखा हुआ, आप दिखा सकते हैं, अपने स्क्रीन पे, टोटल चीजे इसमें दिया गया है, उनको दोसी भी करार किया गया है, देखिए, और भी हाइलाइट है, अमारे सामने, यहां पे, यहां पे, टोटल, और इसमें उनको दोसी पाया गया है, जो उसके प्रिंसिपल एक और खास बात है, कि जो रिटायर कर जाते हैं, जो बेक्ती, मज़े की बाती है कि अभी वह बने हुए है, और कौन उनको संरक्षन दे रहा है, अभी यह भी जाज की विशय है, और सबसे बड़ी बात है कि उसमे संजेप पांडे जी जो हैं, भाजपा के अध्यक्ष हैं, अब वो उस कॉलेज के सचीव हैं, अब यह तो पूरी जाज परकिरिया हो, मैं सरकार के तरफ अपनी बात को बे अपने लेटर पर लगा करके मैं बिभाग को लिखूंगा, कि यह जो 29 मामला है, जो 29 बच्चों का अध्मिशन हुआ है, बैगार नीट दिये हुए, जिसका रिपोर्ट अल्ड़ी मेरे हाथ में है, उसमें दोसी करार दिया गया है, तो मैं चाहूंगा कि जल्द से जल्द, जो भी इस पूरे परकार्वन में सनलिप्त हैं, वो जेल के शलाखों के पीछे जा रहे हैं, साथ-ाथ महिने हो गए, और कहा जा रहा था कि ये रिपोर्ट राजभवन को सब्मिट कर दी गई है, लेकिन साथ-ाथ महिने के बाद भी अभी तक किसी परकार की कारवाई नहीं हो रही है, इसके क्या माइन है, अभी तो मैं जादे आपके चैनल के माधियन से नहीं बता प करूंगा विभाग को अपने लेटर पर लिख के मैं मांग करूंगा कि जो भी इस प्रकार्ण में सनलिप्त है, वो जेल के चलाक है, पीछे जाए, इस आयवेलिक कोलेज के प्रिस्पल डॉक्तर प्रजापति तिरपाथी की पुद्रवधू, पूजा तिरपाथी के ऊपर अरोप लगे हैं कि इनकी डिगरी फर्जी है, ये फर्जी ढंग से जो है ये वहाँ पर पढ़ा रही है, इसको लेकर क्या कहिएगा, मेरे हाथ में लेटर है, जिसका नाम आपने जिक्री किया, पूजा तिरपाथी जी खा, ये लेटर आया हुआ है, वो भी फर्जी है, जो प्रियाज करके जो दोसी है, उसको जेल के सलाखों के पीछे डालाएगे, आपके अस्तर से क्या करवाई की जाएगी, आपने बताया कि आप सरकार में है, इस मामले मौजूदा, मौजूदा समय में तो सरकार में है, बिलकुल, इसको लेकर कि क्या आप आगे तजस्वी जी चल सकता है, और जो बच्चे होते हैं, वही भविष्य के आने वाले समय को भविष्य होते हैं, और जो सीख्षक होते हैं, वह भविष्य के निर्माता होते हैं, अब सीख्षक ही यदि फरजी हो, तो बच्चे कैसे होंगे तो अब यह तो अलग बात है, लेकिन मैं मान्निय मुख्य मंत्री जी से स्वास्त मंत्री जो है हमारे पाटी की नेता आधरे नेशरी तेजशी पुर्शाद यादव जी को मैं लेटर लिखके इस पूरे चीज को उनके सामने रखूंगा कि इसकी जाच हो और मैं तो अभी कुछ सुना कि अभी भी कुछ कमिटी वेगर बन रहा है जो अभी भाजपाई लोग हैं वहीं उस पर कब जाए हुए है अरे जो योग है पाटी कोई भी हो जो योग है उस जगह पे बैठे जो अच्छा काम करें सची वो बने हुए हैं यहां के जो भाजपा क्या द्यक्ष है बताईए हो क्या कर पाएंगे अब दात उखाने व दात उखाने वाला डॉक्टर आफिके जीला का है वो नोडल अधिकारी है तो क्या आप उमीद कर सकते हैं कि यहां पे बेतर डंग से इलाज हो उस्टे मांगनी यह मंगल पांडे जी थे स्वास्त मंत्री तो यहीं के आपके रभुनादपुर के एक हैं नाम नहीं लूंग सब्सक्राइब करेंगे और एक मानहानी का केस करेंगे ऐसी भी बाते करी जा रही है आप सही काम कीजिएगा ना तो रोरा तो पैदा बहुत लोग होते हैं बेतर ढंग से काम कीजिएगा बहुत लोग आपको रोकने का प्रियास करेंगे लेकिन मुझे लगता है कि मंजिल मिले या न मिले तो मुकदर की बात है हम कोशिस भी न करे यह गलत बात है तो हमें हर चीज में कोशिश करना चाहिए मैं भी कोशिश करूँगा पूरा परियास करूँगा कि इस प्रकरण का बहुत जल्द रिजलिटा है